Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. बच्चों, यहाँ पर हम 12 तारीख की worksheet की बात कर रहे हैं, worksheet नंबर 8B जो कि ईवीएस की है। तो नमस्ते प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सभी क्या होंगे, स्वस्थ होंगे। बच्चों, चाहे जाना हो स्कूल या जाना हो नानी घर, train train cycle, PP bus या छुक छुक रेल में करते हैं हम सब सफ़र। तो इन पंक्तियों में आपको बहुत सारे वाहनों की याद आई होगी। आज हम ऐसे ही कुछ वाहनों के बारे में अधिक जानकारी भी प्राप्त करेंगे। एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए जिन वाहनों का इस्तेमाल हम करते हैं उन्हें मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट कहते हैं। तो देखिए, स्कूटर, स्कूटर, रिक्शा, हवाई जहाज, नाव, टैक्सी, हेलीकॉप्टर, आपको इनको डिवाइड करना है बेटा कि पहियों की संख्या कितनी है। तो हम जानते हैं कि स्कूटर में कितनी होती है बेटा, दो। रिक्शा में कितनी होती है, तीन। हवाई जहाज में कितनी होती है, दो। नाव में पहिए नहीं होते, है ना। उसके बाद अगर हम बात करते हैं टैक्सी, तो टैक्सी में होते हैं चार। हेलीकॉप्टर और शिकारा में नहीं होते, दोनों में, आखिरी के दोनों में क्या आएगा, नहीं होते। किस कार्य के लिए इस्तेमाल किया जाता है अगर आपसे ये पूछा जाए तो, एक सेकंड बच्चों, तो देखो यहाँ पर स्कूटर का आपसे इस्तेमाल पूछा गया, पहिए तो हम ऑलरेडी बता चुके हैं। तो स्कूटर का इस्तेमाल किस कार्य के लिए होता है, बाजार जाने। उसके बाद रिक्शा का इस्तेमाल किसके लिए होता है बेटा, इसका भी बाजार जाने के लिए हो सकता है, सेम आंसर। हवाई जहाज का इस्तेमाल किस लिए होता है, हवाई यात्रा। ऐसे ही आपसे पूछा गया नाव, तो ये किस में होता है, पानी की यात्रा, पानी में यात्रा के लिए। टैक्सी की अगर हम बात करें तो सवारी के लिए, है ना। ये टैक्सी हो गया, ये नाव हो गया, ये हवाई जहाज। हेलीकॉप्टर की अगर हम बात करें तो हवाई यात्रा और शिकारा होता है नदी की यात्रा के लिए। तो भाई इन दोनों का क्या होगा, हवाई और यात्रा।
और शिकारा का होता है नदी की यात्रा या झील की यात्रा। अब आपसे पूछा गया कि इनमें से कौन कहाँ पर होगा, तो देखो इसका तो आसान तरीका है बेटा, हम इसको कर लेते हैं नंबर वन, नंबर टू और नंबर थ्री। वायु नंबर दो, जल नंबर दो, एक, वायु नंबर एक, जल नंबर दो, भूमि नंबर तीन। तो भूमि परिवहन में हमारा सबसे पहले स्कूटर जो है भूमि में आएगा, यानी कि नंबर तीन में आएगा। फिर रिक्शा भी हमारा भूमि में आएगा, यानी कि नंबर तीन में आएगा। हवाई जहाज़ नंबर एक में आएगा, नाव नंबर दो में आएगी, टैक्सी नंबर एक, हेलीकॉप्टर नंबर तीन, नंबर तीन, सॉरी नंबर तीन क्या, नंबर एक, है ना। तो नाव हो गया नंबर दो, टैक्सी जो होगी वो होगी नंबर तीन, हेलीकॉप्टर होगा नंबर एक और शिकारा होगा नंबर दो। इसके बाद बेटा आपको कुछ ऐसे वाहनों या यातायात के साधनों का नाम बताना है जो आज तो नहीं लेकिन आज से कई साल पहले काफ़ी बड़ी संख्या में इस्तेमाल करे जाते थे। तो ऐसे कौन-कौन से वाहन हैं भाई, अगर आपसे कोई पूछ ले तो, तो हम बता सकते हैं। जैसे आज से बहुत साल पहले बैलगाड़ी इस्तेमाल की जाती थी, घोड़ा गाड़ी और रथ और बग्गी, ठीक है। और उसके बाद आपको कुछ नीचे वाहनों के चित्र दिए गए हैं, आपको इनके साथ जोड़कर एग्जैक्ट नाम बताना है कि ये जो चित्र हैं ये कौन से वाहन के आपके साथ एसोसिएट हो रहे हैं या ये कौन सा वाहन है जिसके चित्र नीचे दिए गए हैं। तो देखो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, इन्हें पहचान कर इनके साथ जिस, जिस भी कार्य के लिए इनको इस्तेमाल करते हैं हम, हमें वो भी साथ साथ ही यहाँ पे बताना है। तो देखो क्या क्या चीज़ों में इस्तेमाल होते होंगे बेटा ये, अगर हम इस पे ध्यान देंगे तो बहुत मुश्किल तो नहीं है ये भी। तो एक तो इसमें आपको एम्बुलेंस नज़र आ रही होगी, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो, है ना। और क्या नज़र आ रहा होगा, डिफेंस का व्हीकल नज़र आ रहा होगा, यानी पुलिस का व्हीकल, और फायर ब्रिगेड की गाड़ी नज़र आ रही होगी, क्रेन नज़र आ रही होगी, है ना। तो ऐसे बहुत प्रकार के आपको छोटी-छोटी चीज़ें जो है इसमें नज़र आ रही होंगी बेटा। अब आइए इनका नाम लिख लेते हैं। तो बेटा इसमें सबसे पहली जो है वो कौन सी है, वो आर्मी वालों की बस है। तो ये जो नंबर एक पर है वो है आर्मी बस। नंबर दो पर जो है वो दमकल की गाड़ी, यानी कि जो आग बुझाने के काम आती है। मैं बता रहा हूँ, ये आप काम खुद भी लिख सकते हैं। ये क्रेन होती है जो यहाँ पर हम देख रहे हैं भारी सामान उठा रही है। फिर नंबर चार पर हमें सीमेंट की मशीन दिख रही है।
जिससे सीमेंट मिल जाता है जल्दी जल्दी। और नंबर पाँच पर हमें एंबुलेंस या रोगी वाहन दिख रहा है। और ये मैं उम्मीद करता हूँ कि इन सब का कारण आप सब जानते होंगे कि रोगी वाहन यानी एंबुलेंस रोगी को ले जाने के लिए, सीमेंट की मशीन सीमेंट को मिलाने के लिए, क्रेन भारी सामान को उठाने के लिए, दमकल आग बुझाने के लिए और आर्मी बस आर्मी वालों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए। तो हमारी worksheet यहीं समाप्त हो गई। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करते रहें।